Hello everyone, welcome back to our channel which is Nancy Pihu World and आज मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लाई हूँ। सॉरी फॉर वीडियोस, क्योंकि हमारी वीडियोस लेट लेट आ रही हैं, तो इसलिए सॉरी। बट अब आपको वीडियोस का वेट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आपकी पीहू एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट कर रही है जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ विष्णु जी के पूरे पूरे दस अवतारों के बारे में। और इसमें बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस होंगी और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज़ होगी मेरी। अब देखो वीडियोस थोड़ी लेटेड लेटेड आएंगी यार, देखो बनाने में भी तो टाइम लगता है और एडिट करने में भी टाइम लगता है, तो थोड़ी सी लेट लेट आएंगी, बट आएंगी ज़रूर और इंटरेस्टिंग बहुत होंगी, फनी बहुत होंगी। मैं आपको बहुत ही अलग तरीके से आ, उन चीज़ों के बारे में, उन अवतारों के बारे में बताऊंगी। तो अगर मज़ा आए तो first thing is like, second thing is subscribe और चलो शुरू करते हैं। इस अवतार में विष्णु जी एक मछली हैं जिसका नाम है Matasya Avatar. Matasya Avatar में सतयुग में वो एक मछली है। और चलो आपको इसके बारे में और बताती हूँ। एक राजा था जिसका नाम मनु था। फिर एक दिन वो नदी का संस्कार कर रहा था तो एक छोटी मछली उसके हाथों में आई। मतलब जैसे फिशेस होती है ना, ऐसे छलांग मारती है डॉल्फिन, फिशेस मारती हैं ऐसे छलांग, तो वो भी राजा के हाथ में आ गई। तो क्या हुआ, राजा उसे वापस फेंकने ही वाला था, इसे उसे नदी में वापस फेंकने वाला था। तो उस मछली ने उनसे रिक्वेस्ट की कि मेरी जान बचा लीजिए, मुझे वापस मत भेजिए। तो राजा मान गया। राजा ने उसे एक डब्बे में डाल दिया, पानी से भरे हुए डब्बे में, जैसे मतलब आता है ना फिश वाला, तो वैसे एक कांच के डब्बे में डाल दिया, पानी के डब्बे में। बाद में वो मछली थोड़ी देर में ही बड़ी होने लगी और उसके लिए वो डब्बा बहुत ही छोटा था। तो राजा ने फिर उसे डिब्बे से निकाल दिया। फिर राजा ने उसे नदी में रखा, वो फिर बड़ी हो गई। अब सोच सकते हो, मतलब छोटी सी मछली बड़ी होती जा रही है हर एक चीज़ में। तो ये कोई चमत्कार से कम नहीं है, इतनी जल्दी बड़ा होना। कुछ ही वक्त में वो बार बार बड़ी हो रही थी। तो अब उसके लिए नदी भी छोटी पड़ गई। फिर नदी और राजा ने मिलकर उसे गंगा में डाला, फिर उसे एक समुद्र में डाल दिया।
कुछ देर बाद उसे एहसास हुआ कि वो मछली ही जिसका नाम मत्स्य था वो ही विष्णु जी हैं, जिसके लिए वो इतने सालों से तपस्या कर रहा था। और उसे ये चमत्कार बहुत देर बाद समझ में आया। फिर विष्णु जी ने अपने वो प्रकट हुए और फिर उस उन्होंने बहुत सारे राजा के सवालों को जवाब दिया, बहुत सारी बातें की। तो आपको तो पता लग गया कि ऐसे मत्स्य। और अब मैंने कुछ गूगल गूगल महाराज से कुछ क्वेश्चन किए थे, अभी देखते हैं उसके आंसर क्या आए हैं। तो चलिए बताती हूँ। अब मैंने फर्स्ट क्वेश्चन किया, वाई मत्स्य अवतार टेकन, वो क्यों लिया गया था? तो गूगल ने सामने से आंसर किया, जब ब्रह्म जब फिर मुझे आंसर मिला फिर मुझे गूगल से आंसर मिला, जब ब्रह्मा जी से वेद चोरी हो गए थे तब विष्णु जी ने उन्हें पूर्ण प्राप्त करने के लिए ये अवतार लिया था। तो ये भी मुझे पता चल गया कि अवतार क्यों लिया गया था, क्योंकि यही तो पॉइंट है कि अवतार लिया ही क्यों गया था। तो ये भी मुझे बहुत ही अच्छा आंसर मिला। जब मैं ये क्वेश्चन कर रही थी तो मुझे याद नहीं था कि ये तो विष्णु जी हैं। तो चलो मैं बताती हूँ आपको। मैंने ये क्वेश्चन किया, who is Matsya's family. फिर मुझे जब इसका आंसर आया कि उनकी कंसर्ट थी लक्ष्मी जी, तो मुझे लक्ष्मी से ही पता चला कि ये तो विष्णु जी है ना खुद, तो उनकी फैमिली भी विष्णु जी की होगी, तो इजीली। पर उनका जो मंत्र है, उनका मंत्र है, मेरी सर्च के हिसाब से यही आया है, ओम नमो भगवते मत्स्या देवाय, ये है इनका मंत्र। और अब मैंने अब मैंने एक और क्वेश्चन किया था गूगल से, where is Matsya kingdom now. तो इसका आंसर है राजस्थान में विराटा नगरी में बैरत, हाँ बैरत, यस, विराटा नगरी प्रेजेंट डे में वो बैरत इन राजस्थान में है उनका पूरा किंगडम। सो आपको पता लगा कि मत्स्य अवतार कैसा था, कैसे आया, मतलब उनका क्यों लिया गया। पॉइंट था कि वो लिया क्यों गया, फर्स्ट क्वेश्चन था, यही पूरा पॉइंट था कि वो लिया क्यों गया। तो कैसी लगी मेरी वीडियो ज़रूर बताना। अभी तो सेकंड अवतार भी आने वाला है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताओ कौन सा है सेकंड अवतार। मुझे भी पता है सेकंड अवतार कौन सा है, पर मैं आपको बताने नहीं वाली। आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाके, अगर आप गूगल से देख के बताओगे तो वो तो चीटिंग होगी, आप अपने आप से हार चुके हो, ठीक है, आप समझ लेना। पर मेरे को पता है, याद है कि कौन सा अवतार है, तो मैं उस पर भी वीडियो बहुत ही जल्द लाऊंगी। Bye bye to all.
और bye all, tata.
Lit. Roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, roll up, roll up to the.